हाय फ्रेंड्स, आज हम स्टडी करेंगे MODAL VERB WOULD। और इस वीडियो में मैंने WOULD के नाइन यूजेज यानी नौ यूज बताए हैं कि कहाँ कहाँ पर WOULD का यूज किया जाता है। ज़्यादातर जितने भी यूजेज होते हैं मैंने उन सब के बारे में डिस्कस किया है। इसके अलावा WOULD BE, WOULD HAVE BEEN and WOULD HAVE, इसके बारे में भी मैंने डिस्कस किया है। तो आपको ये कॉन्सेप्ट अगर क्लियर करना है, पूरा समझना है, तो इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले WOULD के यूजेज कहाँ कहाँ किए जाते हैं। पहला है विल के पास्ट के रूप में, जैसे उसने सोचा कि वह गाना गाएगी। जब हमारे पास कोई सेंटेंस है, उसका एक पार्ट यदि पास्ट में है तो दूसरे पार्ट में हम विल की जगह पर WOULD का यूज करेंगे, यानी विल के पास्ट के रूप में। तो she thought that she WOULD sing a song, यहाँ पहले सब्जेक्ट आएगा, फिर WOULD, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। यदि ये सेंटेंस ऐसे होता कि वह गाना गाएगी, तब हम सीधा she will sing a song लिखते, क्योंकि ये फ्यूचर इंडेफिनेट का सेंटेंस होता। लेकिन उसने सोचा कि वह गाना गाएगी, यानी कि ये पास्ट में यूज हो रहा है, तो विल के पास्ट के रूप में हम WOULD का यूज करेंगे। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, उसने मुझे बताया कि वह दिल्ली जाएगी, तो विल के पास्ट के रूप में WOULD का यूज करेंगे। She told me that she WOULD go to Delhi. उसने कहा कि वह मुझे मेरे ऑफिस छोड़ देगा, तो he said that he WOULD drop me at my office. तो इस प्रकार विल के पास्ट के रूप में हम हमें WOULD का यूज करना है। सेकंड है पोलाइट रिक्वेस्ट को एक्सप्रेस करने के लिए इंट्रोगेटिव सेंटेंस में हम WOULD का यूज करते हैं, यानी विनम्र निवेदन या अनुरोध करने के लिए हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस में WOULD का यूज करेंगे। जैसे क्या तुम मेरा एप्लीकेशन फॉर्म भर दोगे, तो हमने उससे पोलाइटली रिक्वेस्ट की है कि क्या तुम मेरा एप्लीकेशन फॉर्म भर दोगे। तो यहाँ सबसे पहले WOULD, क्योंकि इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, फिर सब्जेक्ट और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो WOULD you fill up my application form. क्या तुम मुझे अंग्रेजी सिखाओगे, यानी पोलाइटली रिक्वेस्ट की जा रही है, तो WOULD you teach me English language. और भी एग्जाम्पल लें, क्या तुम मेरे साथ बाजार चलोगी, तो उससे पोलाइटली रिक्वेस्ट की जा रही है कि क्या तुम मेरे साथ बाजार चलोगी, तो WOULD you go to the market with me.
क्या इस बारे में तुम मुझे बारह बजे याद दिलाओगे? यानी कि कोई भी बात हुई होगी तो वो उससे रिक्वेस्ट कर रहा है कि क्या तुम इस बारे में मुझे बारह बजे याद दिलाओगे? तो would you remind me about this at twelve o'clock. तो इस प्रकार पोलाइटली रिक्वेस्ट को एक्सप्रेस करने के लिए इंट्रोगेटिव सेंटेंस में हम वुड का यूज करते हैं। नेक्स्ट यूजेज है पास्ट की हैबिट को एक्सप्रेस करने के लिए यूज टू के स्थान पर, यानी ओल्ड हैबिट, पुरानी आदत को शो करने के लिए हम यूज टू के स्थान पर वुड का यूज करते हैं। वह घूमने जाया करता था, तो ये उसकी पास्ट की हैबिट थी। सबसे पहले ही, फिर वुड, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो he would go to walk. वे हर सुबह वायलिन बजाया करते थे, तो they would play violin every morning. वह शराब पिया करती थी, she would drink. Gandhi ji रोज चरखा चलाते थे, तो ये पास्ट की हैबिट को शो कर रहे हैं सारे सेंटेंस, तो Gandhi ji would spin every day. वह रोज सोने से पहले चाय लेता था, तो he would take tea daily before going to bed. तो इस प्रकार पास्ट की हैबिट को एक्सप्रेस करने के लिए यूज टू के स्थान पर हम वुड का यूज करते हैं। नेक्स्ट है यूजेज नंबर फोर, डिटर्मिनेशन या इंटेंशन, यानी दृढ़ता और निश्चय को एक्सप्रेस करने के लिए कि किसी भी चीज़ के लिए अगर उसका डिटर्मिनेशन है या इंटेंशन है, जैसे मैं भ्रष्टाचार ख़त्म कर दूंगा, तो ऐसा उसका इंटेंशन है, तो I would abolish the corruption, यानी मैं भ्रष्टाचार ख़त्म कर दूंगा, ऐसा उसने संकल्प लिया है, संकल्प किया है। राज उसे मार देगा, यानी ऐसे उसका इंटेंशन है, इरादा है, निश्चय है, तो राज वुड किल हिम। तो इस प्रकार डिटर्मिनेशन और इंटेंशन के लिए भी हम वुड का यूज करते हैं। नेक्स्ट यूजेज है प्रेफरेंस, यानी प्राथमिकता देने के लिए, किसी कार्य को प्राथमिकता देने के लिए या किसी वस्तु को प्राथमिकता देने के लिए हम वुड का यूज रादर के साथ करते हैं। जैसे हम झुकने के बजाय मर जाएंगे, तो we would rather die than stoop, ठीक है, कि हम झुकने के बजाय मर जाएंगे। मैं चाय की अपेक्षा कॉफ़ी लेना पसंद करूंगा, तो I would rather have coffee than tea, ठीक है, कि मैं चाय की अपेक्षा कॉफ़ी लेना पसंद करूंगा। तो इस प्रकार प्रेफरेंस के लिए वुड का यूज किया जाता है रादर के साथ। नेक्स्ट यूजेज है प्रोबेबिलिटी, यानी संभावना या गेस, यानी अनुमान को एक्सप्रेस करने के लिए जैसे वह करीब 20 साल की होगी, तो एक तरह से गैस लगाया जा रहा है, अनुमान किया जा रहा है कि वह करीब 20 साल की होगी, तो she would be about 20, ठीक है, यहाँ WOULD BE का यूज होगा। वह राम की माँ होगी, she WOULD be Ram's mother, इस प्रकार की संभावना है या फिर गैस लगाया जा रहा है। वह एक किसान होगा तो he WOULD be a farmer. अगर हम उसको देखकर उसकी वेशभूषा से अंदाज़ा लगा रहे हैं, अनुमान लगा रहे हैं, तब तो हम he WOULD be a farmer लिखेंगे। लेकिन अगर हम कहें कि वह आने वाले समय में किसान होगा, कि वह एक किसान होगा, तो आने वाले समय में एक किसान होगा, तो हम फिर he will be a farmer लिखेंगे। लेकिन हमने, हमने यहाँ पे एक अनुमान के तौर पर उसको मतलब देखा है, यानी उसके ऊपर हमने एक तरह से संभावना या गैस किया है, तो he WOULD be a farmer. वह अभी सो रही होगी, ऐसा हमारा अनुमान है या ऐसी संभावना है, तो she WOULD be sleeping now, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी या गैस यानी अनुमान को एक्सप्रेस करने के लिए भी हम WOULD का यूज करते हैं। यूजेज नंबर 7, विश और डिजायर के लिए, यानी तीव्र इच्छा। यहाँ पे विश और डिजायर में भी दो पार्ट होते हैं। एक वो पार्ट जो विश हमारी प्रेजेंट या फ्यूचर टेंस को शो करती हो, और दूसरी डिजायर होती है जो पास्ट टेंस को शो करती हो। तो दोनों का पैटर्न अलग है, लेकिन हमें यहाँ WOULD का यूज जो किया जाता है वो पैटर्न सेम है। जैसे सबसे पहले हम प्रेजेंट या फ्यूचर के बारे में डिस्कस करेंगे कि यदि मैं रानी हूँ, यानी मेरी ऐसी इच्छा है, डिजायर है, तो हम यहाँ पे WOULD दैट का यूज करते हैं, WOULD दैट, ठीक है। फिर आई वर ए क्वीन, इस प्रकार के सेंटेंस में हम यहाँ वर का यूज करते हैं, वाज का यूज नहीं होता विश डिजायर के लिए, ठीक है। तो WOULD का यूज करेंगे हम यहाँ, WOULD that I were a queen, ठीक है। तो हमने यहाँ पे वर का यूज किया। यदि मैं धनी हूँ तो WOULD that I were rich, ठीक है। अब अगला सेंटेंस देखिए, यदि मैं समय पर पहुँच पाऊँ तो WOULD that I reached on time. WOULD that का तो हम यूज करेंगे ही विश डिजायर के लिए, लेकिन आई रीच्ड ऑन टाइम यहाँ पे सेकंड फॉर्म यूज होती है वर्ब की सेकंड फॉर्म। और ये जो ऊपर के सेंटेंस दिए हुए थे यहाँ पे वर्ब नहीं दी हुई है, तो हम यहाँ वर्ब का यूज करते हैं इनके साथ। यदि वर्ब दी हुई हो तो फिर हम वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज करेंगे।
अगर हम पास्ट की डिज़ायर की बात करें कि अगर वह राजा होता तो would that I had been a king. अब यहाँ वर की जगह पे हम हैड बीन का यूज करेंगे पास्ट के डिज़ायर के लिए। तो WOULD दैट का तो हम करेंगे ही, तो would that I had been a king. यदि मैं समय पर पहुँच पाता, ये पास्ट की डिज़ायर है, तो WOULD दैट आई हैड और फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म ऑन टाइम, तो हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो would that I had reached on time. तो विश या डिज़ायर के लिए हम WOULD का, WOULD दैट का यूज करते हैं। लेकिन मैंने आपको दो प्रकार से सेंटेंस बताए हैं, एक प्रेजेंट या फ्यूचर टेंस की डिज़ायर हो और दूसरा पास्ट टेंस की डिज़ायर हो। तो दोनों आप समझ गए होंगे किस प्रकार से यूज किया जाता है। नेक्स्ट है WOULD लाइक का यूज भी विश को एक्सप्रेस करने के लिए किया जाता है, जैसे तीव्र, जैसे इच्छा होना, इच्छा करना या चाहना। जैसे मैं इस मुकाबले में भाग लेना चाहता हूँ, ऐसी मेरी इच्छा है, तो आई WOULD लाइक टू, ठीक है, यहाँ सब्जेक्ट के बाद WOULD लाइक टू का यूज करेंगे, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, तो I would like to take part in this competition, ठीक है। मैं धारा प्रवाह अंग्रेजी बोलना चाहता हूँ, ऐसी मेरी इच्छा है, तो I would like to speak English fluently. मैं आप सबको धन्यवाद देना चाहता हूँ, तो ऐसी मेरी इच्छा है, I would like to thank all of you. तो हम विश को एक्सप्रेस करने के लिए WOULD लाइक का भी यूज, WOULD लाइक टू का भी यूज कर सकते हैं। यूजेज नंबर नाइन है इमेजिनेशन यानी कल्पना या अनरियल कंडीशन को शो करने के लिए भी हम WOULD का यूज करते हैं। यहाँ भी हम दो प्रकार से यूज करेंगे। यदि अनरियल कंडीशन या इमेजिनेशन प्रेजेंट या फ्यूचर में हो तब हम WOULD का यूज करते हैं, लेकिन यदि पास्ट में हो तो फिर हम WOULD HAVE प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करेंगे। तो पहले अगर मैं पक्षी हो जाऊँ तो तेरे पास उड़ाऊं, ठीक है, तो ये अगर मैं पक्षी हो जाऊँ तो तेरे पास उड़ाऊं यानी फ्यूचर की एक मतलब एक इमेजिनेशन को शो कर रहा है। तो if I were a bird I would fly to you, तो WOULD के साथ यहाँ फर्स्ट फॉर्म आएगी। लेकिन अगर पास्ट की इमेजिनेशन या अनरियल कंडीशन को शो करें, यदि वह आगरा गया होता तो उसने ताजमहल देखा होता, मतलब वह आगरा गया नहीं और उसने ताजमहल देखा नहीं।
तो he if he had visited Agra he would have seen the Taj Mahal. तो WOULD HAVE और वर्ब की थर्ड फॉर्म का यहाँ यूज होगा। तो दोस्तों मैंने आपको WOULD के नौ यूजेज बताए हैं, कहाँ कहाँ होते हैं। अब आपको WOULD से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, लेकिन अभी टॉपिक और भी बाकी है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है WOULD BE, और WOULD BE के हम आपको यहाँ दो यूजेज बताएँगे। एक तो WOULD के पैसिव वॉइस के रूप में, ठीक है, तो इसका पैटर्न क्या होता है, सब्जेक्ट फिर WOULD BE, वर्ब की थर्ड फॉर्म, और यदि ऑब्जेक्ट दिया है तो बाय। तो हम जनरली जो है WOULD का यूज यहाँ पे विल के पास्ट के रूप में करते हैं। तो इसमें भी हम पैसिव वॉइस में भी जहाँ विल बी का यूज होगा वहाँ हम WOULD BE का यूज कर देंगे, ठीक है। तो उसने सोचा कि बस राम द्वारा लूटी जाएगी, तो he thought that the bus would be robbed by Ram. तो इस प्रकार हम WOULD के पैसिव वॉइस के रूप में WOULD BE का यूज करेंगे। मुझे लगा कि उसे पीटा जाएगा, तो I thought that he would be beaten. उन्होंने कहा कि यहाँ एक पुल बनाया जाएगा, तो he said that a bridge would be build here. तो इस प्रकार WOULD के पैसिव वॉइस के रूप में हम WOULD BE का यूज करते हैं। कंटिन्यूस फॉर्म में भी हम WOULD BE का यूज करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम सब्जेक्ट फिर WOULD BE और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। जैसे मैंने सोचा कि वह बहुत तेज भाग रहा होगा, तो ये WOULD BE मतलब विल बी का ही पास्ट है। तो मैंने सोचा कि वह बहुत तेज भाग रहा होगा, तो I thought that he would be running very fast. यदि ऐसा होता कि वह बहुत तेज भाग रहा होगा तो हम यहाँ लिखते he will be running very fast. लेकिन यहाँ पे एक हमारा पार्ट पास्ट का है, और जब एक पार्ट पास्ट का होता है तो दूसरे सेंटेंस में हम जो है विल बी की जगह WOULD BE का यूज करेंगे। उसने मुझे बताया कि टिया जयपुर जा रही होगी, तो she told me that Tiya would be going to Jaipur. तो आपको समझ में आ गया होगा कि कंटिन्यूस फॉर्म में भी हम WOULD BE का यूज करते हैं। नेक्स्ट है WOULD HAVE. इसके लिए पैटर्न होता है सब्जेक्ट फिर WOULD HAVE प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, यानी वही सेम पैटर्न है जहाँ हम विल हैव का यूज करते हैं तो वहाँ हम उसके पास्ट के रूप में WOULD HAVE का यूज करेंगे, ठीक है। जैसे उसने मुझसे बोला कि वह जयपुर पहुँच चुका होगा, तो she told me that he would have reached Jaipur. अगर ये ऐसा होता कि वह जयपुर पहुँच चुका होगा तो हम लिखते he will have reached Jaipur. लेकिन यहाँ विल के पास्ट, will have के पास्ट के रूप में हम WOULD HAVE का यूज यहाँ पे करेंगे, मतलब विल के पास्ट के रूप में हम यहाँ WOULD का यूज करेंगे। ठीक है, मैंने सोचा कि वह बहुत तेज भागा होगा, तो I thought that he would have run very fast. एक और एग्जाम्पल लें, उसने मुझे बताया कि वह बचकर भाग गया होगा या भाग चुका होगा, तो he told me that he would have escaped. Conditional sentence में भी कार्य पास्ट में नहीं हुआ क्योंकि हमारी जो कंडीशन थी वो पूरी नहीं हुई, उस सेंस में भी हम WOULD HAVE का यूज करते हैं। जैसे यदि वह आगरा गया होता तो उसने ताजमहल देखा होता। ठीक है, तो पास्ट में कार्य नहीं हुआ क्योंकि कंडीशन भी पूरी नहीं हुई, वह आगरा गया नहीं तो उसने ताजमहल देखा नहीं। तो if he had visited Agra he would have seen the Taj Mahal. यदि उसने कठिन परिश्रम किया होता तो वह सफल हुआ होता, तो if he had work hard he would have succeeded. तो उसने कठिन परिश्रम किया नहीं और वो सफल हुआ नहीं। यदि वह मुझसे कहती तो मैं उसकी सहायता करता। If she had asked me I would have helped her. यदि वह मुझसे कहती तो मैं उसकी सहायता करता। तो इस प्रकार के कंडीशनल सेंटेंस में भी हम WOULD HAVE का यूज करते हैं। नेक्स्ट है, संभावना थी लेकिन काम नहीं किया गया। तो कई बार हम सेंटेंस डायरेक्ट भी बोल देते हैं इस प्रकार कि मैं अंग्रेजी सीख चुका होता, तो I would have learned English. लेकिन रियल में तो ये सेंटेंस अधूरा है क्योंकि हमें जाना तो वही कंडीशन में ही है, कंडीशनल सेंटेंस से ही हमें इसका यूज करना है। जैसे इसमें यह होता, यदि वह मुझे पढ़ाता तो मैं अंग्रेजी सीख चुका होता, ठीक है ना। तो और भी कोई सेंस हो सकता है, लेकिन जनरली कई बार हम ऐसे भी बिना कंडीशन के भी इस प्रकार के वर्ड्स बोल देते हैं, जैसे मैं अंग्रेजी सीख चुका होता तो फिर I would have learn English. तो जनरली तो ये कंडीशन के साथ ही से होते हैं, जैसे इससे पा-, पहले वाले सेंटेंस मैंने बताए थे, लेकिन मैं कुछ वर्ड्स आपको डायरेक्ट भी बता देता हूँ इस प्रकार के।
तो आप उनसे पहले अगर कंडीशन है तो आप लगा सकते हैं। बच्चों ने आपसे वह सवाल पूछा होता, the children would have asked you that question. इसका मतलब यह कि यदि आप क्लास में गए होते तो बच्चों ने आपसे वह सवाल पूछा होता। आप ऐसे बना सकते हो। आप लोग चाय पी चुके होते तो you would have drink tea, मतलब अगर आप वहाँ पहुँच गए होते तो आप लोग चाय पी चुके होते। हम लोग वहाँ जा चुके होते तो we would have gone there. ठीक है, अगर हमें बस मिल जाती तो हम वहाँ जा चुके होते। राज उसे यह बात बता चुका होता, अगर तुमने मना नहीं किया होता तो वह उसे वह बात बता चुका होता। तो Raj would have told him this matter. तो इस प्रकार संभावना थी लेकिन कार्य नहीं हुआ। इन सेंस में भी हम WOULD HAVE प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। नेक्स्ट है WOULD HAVE BEEN, और WOULD HAVE BEEN का यूज WOULD HAVE के पैसिव वॉइस के रूप में हम पास्ट में करते हैं। पैटर्न है सब्जेक्ट, फिर WOULD HAVE BEEN, verb की थर्ड फॉर्म, और यदि ऑब्जेक्ट है तो बाय का यूज। जैसे उसने सोचा कि वह मारी जा चुकी होगी, तो he thought that she would have been killed. यदि ये सेंटेंस अगर इस प्रकार होता, वह मारी जा चुकी होगी, तो फिर हम यहाँ पे विल का यूज करते कि she will have been killed. लेकिन यहाँ पर पास्ट का एक हमारे पास पार्ट दिया हुआ है और हम इसका यूज पास्ट में कर रहे हैं, तो पास्ट में विल की जगह पर हम WOULD का यूज करेंगे। उसने मुझसे बोला कि मतदान हो चुके होंगे, तो he told me that votes would have been casted. उसने सोचा कि वह पकड़ा जा चुका होगा, तो he thought that he would have been caught. तो इस प्रकार से हम WOULD HAVE के पैसिव के रूप में WOULD HAVE BEEN का यूज करते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मैंने इसमें WOULD के सारे uses, would be, would have, would have been के सारे यूजेज बताए हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये पसंद आया होगा, तो मुझे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने साथियों को बताएं और मेरे साथ इंग्लिश एंजॉय करते रहिए। Thank you.